नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के अंदर सर कंपनी का अपडेट नहीं, ऐसे कुछ हिडन पॉइंट्स भी आपके साथ शेयर करूंगा जो आपको बहुत हेल्प करेगा किसी भी कंपनी के जर्नी को और भी ज़्यादा बूस्ट करने के लिए। तो चलो अभी देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। तो कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में सबसे पहले मैं डिस्कशन करूँ तो आप एक चीज़ों को याद रखना कि कोटक महिंद्रा बैंक के ऊपर आरबीआई जब एक बहुत बड़ा रिस्ट्रिक्शन दिया, आरबीआई ने एक बहुत बड़ा आ, कोटक बैंक के ऊपर एक पेनल्टी लगाया, और मतलब पेनल्टी ही कहूँगा क्योंकि जो इसका क्रेडिट कार्ड का जो इशू इशू है वो इशू को बंद करने के लिए अनाउंसमेंट किया गया है। तो इशू को अभी वो फ्रेश क्रेडिट कार्ड इशू नहीं कर पाएंगे। आ, तो ये एक कंपनी के लिए बहुत बड़ा झटका है क्योंकि इस तरीके से आरबीआई ने एचडीएफसी बैंक के ऊपर भी आरोप लगाया था, तब एचडीएफसी बैंक के ऊपर भी बहुत बड़ा झटका लगा था। तो कोटक बैंक इस न्यूज़ के कारण थोड़ा सा करेक्शन तो हुआ है। तो इस करेक्शन बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कमेंट किया, सर इस तरीके से जो बिग क्रैश हुआ है क्या वो रिकवरी कर पाएंगे कि और भी गिरेंगे। मैं आपको हमेशा एक चीज़ बोलते आया हूँ कि किसी भी कंपनी के ऊपर किसी न्यूज़ को देखकर कभी भी आ, ऐसे मत समझ लेना कि कंपनी ख़त्म हो जाएगा। देखिए, मान के चलिए आपका दुकान में टोटल दस प्रोडक्ट आप बेचते हैं, दस में से अगर एक प्रोडक्ट आपका बेचना बंद हो जाए तो क्या आपका बाकी प्रोडक्ट से आपका प्रॉफिट नहीं होगा? हाँ, मान लेता हूँ आपके इस दस प्रोडक्ट बेचने में टोटल आपका एक लाख प्रॉफिट हो रहा था, तो अभी मान के चलिए एक प्रोडक्ट बंद हो गया तो इसके लिए आपको नब्बे हज़ार का प्रॉफिट होगा। तो इसका मतलब ये नहीं तो कि आपका बिजनेस ख़त्म हो गया, आपका बिजनेस ख़राब में हो, ख़राब में चला गया, ऐसे बिल्कुल नहीं। तो फिर भी देखिए इस कंपनी ने किस तरीके से रिप्रेजेंट किया खुद को। इस नेगेटिव न्यूज़ के बाद ही कंपनी के ऊपर जो यहाँ पे टोटली रेवेन्यूज है वो इस बार बहुत शानदार पेश किया। तो कंपनी का सेल्स सॉरी रेवेन्यूज बढ़ा, एक्सपेंस को मेंटेन किया, इंटरेस्ट भी पेमेंट किया, सब कुछ पेमेंट करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट देखिए चार हज़ार पाँच सौ करोड़ से पाँच हज़ार तीन सौ करोड़ बना। तो प्रॉफिट में कोई भी चिंता नहीं है, कोई भी चेंजेस नहीं है, कंपनी बिल्कुल शानदार तरीके से प्रॉफिट को जनरेट कर रहा है। अभी देखिए कंपनी के जो एनपीए है, जो सबसे इंपॉर्टेंस है, लास्ट कुछ ईयर का मैं एनपीए दिखाया था, दो हज़ार इक्कीस बाईस में था पॉइंट सेवन वन के आसपास, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में था पॉइंट फोर वन के आसपास, अभी वो और भी कम होकर पॉइंट थ्री सिक्स हो चुके हैं। मतलब एनपीए एक अलग लेवल में कई हद तक कम कर चुके हैं। तो यही होते पावर बड़े कंपनी का। तो कोटक बैंक एक जायंट कंपनी है, इसको आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन जो दिया इसके चलते कोई खराबी नहीं आएगा। हाँ, थोड़ा सा प्रेशर तो बनेगा क्योंकि क्रेडिट कार्ड के माध्यम से ही कंपनी अच्छा खासा पैसा कमा रहे थे। अगर क्रेडिट कार्ड ही, नया क्रेडिट कार्ड अगर इशू करना ही बंद हो गया तो पुराना क्रेडिट कार्ड से जो उसका रेवेन्यू चल चल रहा है वो तो चलेगा, मगर नया क्रेडिट कार्ड से वो इशू नहीं कर पाएंगे, तो नया कस्टमर को वो एक्वायर नहीं कर पाएंगे, वो दूसरे कंपनी एक्वायर कर लेंगे। तो ये कंपनी के लिए थोड़ा सा प्रेशर है। अभी ये देखना है कि नेक्स्ट क्वार्टर में किस तरीके से रिजल्ट आता है, वहाँ से ही पता चलेगा कि कंपनी किस तरीके से खुद को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्या एक सेगमेंट बंद हुआ, क्या उसमें कोई फर्क पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, नेक्स्ट क्वार्टर में ही आपको पता चल जाएगा। तो मैं कोटक बैंक के ऊपर बुलिश हूँ क्योंकि इस कंपनी के ऊपर मैंने जो डिसीजन लिया था वो डिसीजन मैं कंटिन्यू जरूर करूँगा। अगर ध्यान से इस चीज़ों को देखना, कोटक बैंक के ऊपर जब ए, ए, मतलब एक बिग क्रैश हुआ था और वो भी 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे कैंडल बनना स्टार्ट हो गया था, तब मैंने देखा कि आर एस आई भी 30 के नीचे आया। तो आर एस आई 30 के नीचे आया, उस जगह पे मैंने क्या किया, एंट्री लिया। एंट्री लेने के बाद देखिए आर एस आई ऊपर जा रहा है। अभी आर एस आई जब 70 को टच करेंगे तब मैं इस कैंडल जहाँ पे क्लोजिंग होगा उस जगह पे मैं एग्जिट करूंगा। मुझे लगता है जिस तरीके से आर एस आई ऊपर जा रहा है, अगर इसी तरीके से चार्ट ऊपर गए तो जो गैप है इस गैप को फिलअप करने का कोशिश करेंगे। अगर इस लेवल तक आए तो जो एंट्री बना है, मेरा जो एंट्री बना है उस एंट्री से अगर गैप फिलअप भी गए तो ऑलमोस्ट 12 से 13% के आसपास रिटर्न मिलने का चांसेस है। देखिए इसका कोई गारंटी नहीं है 100% के जाएगा करके, यहाँ से भी क्रैश हो सकते हैं, यहाँ पे भी कुछ भी हो सकते हैं। ये मार्केट है, मार्केट में हमेशा चीज़ों को समझ कर सीख कर काम करना पड़ेगा। तो मैं इस तरीके से कुछ स्ट्रेटजीज को फॉलो करके काम करता हूँ। अगर आप भी इस तरीके से स्ट्रेटजीज को फॉलो करके काम करना चाहते हैं तो सबसे पहले सीखिए, मेरे साथ जुड़िए सीखने के लिए, क्योंकि मेरा कोई पेड वर्जन नहीं है कि मैं आपको ये कहूँगा कि आप जाकर मेरा कोर्स बाई कर लीजिए उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा, ऐसे बिल्कुल नहीं। मेरा कोई भी पेड कोर्स नहीं है और मैं कभी भी कोर्स आपके सामने लेके भी नहीं आऊँगा। मैं सारी चीज़ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसी चैनल के माध्यम से सिखाऊंगा। अगर सीखना है तो ज्वाइन करिए, मतलब ज्वाइन मतलब मेरे साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज्वाइन का कोई मतलब यहाँ पे मसला नहीं है। तो आप देखेंगे तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है बजाज फिनसर्व। तो बजाज फिनसर्व के ऊपर मेरा obviously as a long term investment भी है। साथ ही साथ जब जब इस कंपनी के ऊपर कोई भी ट्रेडिंग सिचुएशन मुझे मिलता है, और वो भी शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए स्विंग बेसिस में, ऐसे नहीं कि इंट्राडे ट्रेड में, मैं इंट्राडे ट्रेड करता नहीं हूँ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्विंग बेसिस में काम करता हूँ और साथ ही साथ लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम कर रहा हूँ। तो बेसिकली बजाज फिनसर्व के ऊपर एक ही बात कहूँगा कि कंपनी इस बार जो रिजल्ट पब्लिश किया वो सारे आ, मतलब लेवल को हद को पार कर दिया, क्योंकि 23,000 से डायरेक्टली 32,000 ऑलमोस्ट 10,000 करोड़ का टोटल सेल्स जारी किया एक साल के अंदर अंदर। उससे पहले कितना था, 18,800, मतलब पिछले सालों में कंपनी 5,000 करोड़ का टोटल सेल्स जर्नी किए थे और इस बार सारे हद को पार करके कंपनी करीबन 10,000 करोड़ के आसपास कंपनी सेल्स को जंप किया। तो ये यही होते पावर बड़े कंपनी के और जायंट कंपनी के और स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट का। तो कंपनी के एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे, जिसके चलते कंपनी का नेट प्रॉफिट 3,300 करोड़ से 4,000 करोड़ बना। आ, तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है, यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि कंपनी के इतना शानदार रेवेन्यू जनरेट होने के बाद भी नेट प्रॉफिट इतना कम क्यों हो गया। देखिए कुछ एडजस्टमेंट होते हैं क्योंकि इंटरेस्ट ज़्यादा पेमेंट करना पड़ता है, साथ ही साथ आ, क्योंकि कंपनी कर्जा ज़्यादा लिया तो उसका इंटरेस्ट भी ज़्यादा होगा, उसके साथ साथ अदर्स इनकम भी कम हुआ, उसके साथ साथ कंपनी के टैक्सेस भी पेमेंट करना पड़ा। तो सब कुछ मिटाने के बाद कंपनी के नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा करेक्शन तो होगा, फिर भी प्रॉफिट ऐसे नहीं कि प्रॉफिट पिछले सालों से कम हुआ, पिछले सालों से करीबन 1000 करोड़ के आसपास ज़्यादा हुआ। तो यही कारण के वजह से शेयर में एक पॉजिटिव मोमेंटम जर्नी देखने को मिला है। देखिए मैं बहुत दिनों से इंतजार कर रहा हूँ कि यहाँ पे शोल्डर सॉरी कफ के बाद आ, दो बार हैंडल पैटर्न क्रिएट किया और फाइनली ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद नीचे जब आया था तब मैंने आपको बताया कि यहाँ पे स्ट्रांगली लेवल है, कुछ इस तरीके से लेवल बना है। मैं इस सारे लाइन्स को हटा देता हूँ तो और भी आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे स्ट्रांगली एक 200 डेज मूविंग एवरेज है, इस लेवल को वो बार बार रिटेस्ट करके ऊपर जाने का कोशिश कर रहे हैं। इस लेवल को ब्रेक अगर कर दिया तो नीचे आ सकते हैं, अगर नीचे आए तो 1480 लेवल तक आने का चांसेस है, अगर ऊपर गए तो एक अच्छा खासा जर्नी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ऊपर जाएगा तो कितना दूर जा सकते हैं, उसके लिए एक बड़े सा टारगेट एक बड़े इंस्टीट्यूशन ने दिया जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो देखिए बाई बजाज फिनसर्व, देखिए बाई बजाज फिनसर्व, इसको देखकर खुश मत हो जाना और आपको लग रहा है कि मैं आपको बाई दे रहा हूँ, बिल्कुल नहीं। ये किसने दिया? के आर चौकसी। के आर चौकसी ने बाई दिया और उसका टारगेट रखा गया 1880 के आसपास। तो उन्होंने जो टारगेट दिया, इस जो इंस्टीट्यूशन ने टारगेट दिया, के आर चौकसी ने टारगेट दिया, तो बेसिकली एक 1880 के आसपास टारगेट दिया। तो मुझे लगता है कि इस टारगेट देखिए 1880 का जो टारगेट दिया वो ऑब्वियसली जाएगा। आ, मैं नहीं ये नहीं कहूँगा कि जाएगा कि नहीं जाएगा, बिल्कुल जाएगा, क्योंकि कंपनी का जो मैनेजमेंट है, कंपनी का जो बिजनेस है, आज नहीं तो कल वो जाएगा करके जरूर जाएगा। और इसके मतलब ये नहीं कि कब जाएगा, किस तरीके से जाएगा, उसको किसी को पता नहीं है। तो हमेशा देखिए बहुत दिनों तक कोई भी कंपनी अगर एक ही जगह पे कंसोलिडेट करे, उसके बाद फाइनली अगर ब्रेकआउट हुआ तो सोचना कंपनी धमाका परफॉर्मेंस करेगा। तो इसके लिए आपको पेशेंस होना चाहिए, क्योंकि बहुत कंपनीज आपको बहुत टाइम ले सकते हैं, बहुत टाइम तक आपको इंतजार करा सकते हैं। उसके बाद फाइनली जब ब्रेकआउट होगा तब अच्छा खासा आपको एक जर्नी वो दिखाएंगे। तो पेशेंस ही सब कुछ है, अगर यहाँ पे पेशेंस दिखाया तो अच्छा खासा गेन आपको मिल सकता है। तो बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है IRCTC। तो फाइनली IRCTC के ऊपर जो लेवल का मैं इंतजार कर रहा था उस लेवल का ब्रेकआउट हो चुके हैं। देखिए IRCTC के ऊपर एक लंबा सा जर्नी के हिसाब से shoulder cum big head cum shoulder बना था। तो जब भी इस तरीके से shoulder cum head cum shoulder बनते हैं तो इसको कहा जाता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न, और वो भी रिवर्सल। तो reversal head and shoulder pattern कहा जाता है इसको। देखिए इसका बहुत सारे नेम्स है, तो मैं reversal head and shoulder pattern नाम से ज़्यादा से ज़्यादा इस कंपनी को, सॉरी इस स्ट्रेटेजीज को सोचता हूँ। तो इसका रूल्स क्या है, जब भी देखिए इस तरीके से कोई पैटर्न क्रिएट हो तो आपको एक चीज़ को याद रखना है, जो लाइन आपने ड्रैग किया इस हेड के ऊपर तो वहाँ पे एक ब्रेकआउट और उसके बाद एक ब्रेकआउट कंफर्मेशन कैंडल चाहिए। तो जब भी कंफर्मेशन होगा तो जब रिटेस्ट करेगा तब वहाँ पे एंट्री बनेगा, और इसका जो टोटल हेड का जो साइज है उसी साइज के बेसिस में इसका टारगेट बनेगा। तो जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन करीबन 39%। मगर हुआ कुछ ऐसा, आप देख सकते हैं कंपनी यहाँ पे ब्रेकआउट किया, ऊपर गया, फिर से नीचे आया, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, मतलब इस लेवल को बहुत बार वो तोड़ने का कोशिश किया और फाइनली देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हो गया। मतलब जो इतने इतने दिनों से इस लेवल को ब्रेक करने का कोशिश किया था, फाइनली उस लेवल को ब्रेकआउट किया। अभी मुझे लगता है वो धीरे धीरे करके ऊपर जाकर इस टारगेट को अचीव कर सकते हैं। जो मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ करीबन 1276 के आसपास, तो इस लेवल तक टारगेट लेकर चल रहा हूँ जहाँ जो मेरा एंट्री है 917 रुपीज़ के आसपास। तो अगर इस तरीके से टारगेट आ, मिले इस इस जर्नी में तो कितना टारगेट मिलेगा? अराउंड मुझे टारगेट मिलेगा 39%। और ये अगर एक साल में मिले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक से डेढ़ साल में भी मिले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि 40% के आसपास रिटर्न कोई कम नहीं है। तो दो साल में मिले तो भी 20% का एवरेज रिटर्न आ जाएगा। तो बाकी देखिए आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि इस तरीके से टारगेट पाने का और एक वजह भी है, क्योंकि एक बड़े इंस्टीट्यूशन प्रभुदर लीला सॉरी प्रभुदास लीलाधर जो एक बड़े इंस्टीट्यूशन है, उन्होंने खुद कहा कि इस बार कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 21% के आसपास ईयर ऑफ ईयर बेसिस में जाम होने का चांसेस है। तो 306 करोड़ यहाँ पे उन्होंने एक टारगेट रखा है, तो 306 करोड़ जाएगा कि नहीं जाएगा वो तो अलग बात है, फिर भी मैं देख लेता हूँ कंपनी का पिछले साल का प्रॉफिट कितना था, 250 करोड़, और वो बता रहा है कि 306 करोड़ तक जाने का चांसेस है इस बार। देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो आपको पता चलेगा, और वो भी ट्वेंटी एट ऑफ मई। तो ट्वेंटी एट ऑफ मई का याद रखिएगा, उस दिन मैं फिर से वीडियो बनाकर आपको शेयर करूंगा कि इस कंपनी के ऊपर जर्नी किस तरीके से हो चुके हैं। तो बेसिकली मेरा सारे इन्फॉर्मेशन आपके साथ इसीलिए शेयर करता हूँ क्योंकि आपको पता चले कि किसी भी कंपनी के ऊपर करंटली क्या सिचुएशन है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके नाम के बारे में बात करूँ, उसका नाम है एल्कॉन इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड। तो Elcon engineering company limited basically 12,800 crore का कंपनी है और इस कंपनी के ऊपर सबसे बड़ी अपडेट है कंपनी का बोनस। तो कंपनी बोनस और स्प्लिट कुछ भी एक दे सकते हैं, तो इसका फाइनली अनाउंसमेंट अभी तक नहीं आया क्योंकि कंपनी जल्द से जल्द आपको बोनस और स्प्लिट दोनों ही दे, दे सकते हैं, क्योंकि कंपनी का कहना है कि कंपनी अच्छा खासा एक जर्नी किया है और इस जर्नी के कारण एक अच्छा खासा कंपनी रिटर्न जनरेट करके दिया, ऑलमोस्ट फंड डबल कर चुके हैं एक साल में, इसलिए कंपनी बोनस और स्प्लिट एक साथ लेके आने वाला है। तो आप तैयार रहिएगा, इस कंपनी के ऊपर कोई भी डेटा आए तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। तो वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, और मैं कोई SEBI registered पर्सन नहीं हूँ, पहले ही मैं डिस्कशन कर चुका हूँ। अगर आपको काम करना है तो सारी चीज़ों को सीख कर समझ कर काम करना होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।